यहां पर आचुकी है ICI की एक announcement और यह है आर्टिकल्शिक को टेस्ट है उसके लिए पीटी टेस्ट जो होता है उसके लिए तो चलिए फिलाल में देखते हैं उस announcement को यहां पर मैं हूँ आईसे एक website और इसमें आपको जाना है student के section में then board of studies announcement and then आपको जाना है यहां पर important announcement तो आज के ही date में means 16th of October 2018 जस्ट थोड़े दिर पहली यह announcement आई है so registration for practical training assessment schedule on 2nd of December 2018 तो यहां पर मैं आपको announcement को open करेके दिखायता हूँ यहां पर लिखा हुआ है कि जिनकी जो practical training है first year की and second year की complete हो चुकी है और जो timing है April से September 2018 means 1 April 2018 से लेकर के 30 सितंबर 2018 तक जिनकी भी training articles की complete हुई है first year and second year की वो इस test में appear हो सकते हैं so यहां पर मैं एक बार announcement आपको पढ़के बतायता हूँ तब practical training assessment test for students who have completed their first and second year of practical training during April and September 2018 and have not appeared in the test till date so आज तक अगर इस test में आप appear नहीं हुए हैं तो आप इसमें register कर सकते हैं so जो आपका जो test होगा second of December 2018 को होगा अब यहां पर जो registration है registration की dates start हो रही है 23rd of October 2018 से तो 23 October 2018 से start हो जाएंगी video का आप share करिए क्योंकि यह जो dates है वो जल्दी close जाती है तो video का आप share ज़रूर करिएगा तो यह website है मैं आपको website एक बर open करें के दिखायाता हूं तो यह आप देख सकते हैं PDTest की website है यहां पर चीज़ें आप पढ़ सकते हैं जो भी चीज़ें है तो इस तरीके से यह आप चीज़ें पर सकते हैं इसमें बहुत से रीचेश आप मिल लाएंगी इसमें आप कैसे लॉग इन करना है यह सारी रीचेश इसमें गिवन है इसके बात करते हैं टेस्ट में क्या चीज़े आती है क्योंकि मैंने इसके पहले भी कुछ चेक कर सकते हैं कि कैसे सेंपल पेपर आते हैं उसके अक्वर्टिंग अब अपनी तजारी कर सकते हैं तो फिलाल में यह वीडियो यह तक की है थैंक यू सो मच फॉर्जिंग दिस वीडियो और हैव नाइस टेर